कोरोना का जिस तरह मुकाबला किया है, उसका दुनिया में उधान के रुप में चर्चा हो रही है, लोग उसको उधान के रुप में प्रस्तूत करते हैं। आज भारत में 96% से जादा केसे रिकवर हो चुके हैं। फैटलिटी रेट में भी भारत दुनिया के उन देशों की लिस्ट में हैं, जहां ये रेट सबसे कम है। देश और दुनिया में कोरोना की स्थिती को सामने रखते हुए जो प्रेजेंडेशन यहां दिया गया, उससे भी कई अहन पहलू हमारे सामने आये हैं। दुनिया के अधिकाउंस कोरोना प्रभावित देश ऐसे हैं, जिने कोरोना की कई वेवस का सामना करना पड़ा है। हमारे देश में भी कुछ राज्यों में केसिस कम होने के बाद अचानक से वृद्धि होने लगी हैं। आप सभी इन पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ राज्यों का उलेख हुआ है, जिसे महाराष्ट है, पंजाब है, और आप मुख्यमंत्रियों ने भी चिंता व्यक्ति की हैं, सिर्ब मैं कह रहा हूँ, इसा नहीं है। और विशेश चिंता की आप कर भी रहे हैं और करने की जरूर्द भी हैं। हम ये भी देख रहे हैं कि महाराष्ट और MP में, टेस्ट पॉजिटिविटी रेट बहुत ज्यादा है, और केसों की संख्या भी बढ़ रही हैं, बहुत आ रहे हैं। इस बारे में कई ऐसे इलाकों, ऐसे जीलों में भी ये वृद्धी देखने को मिल रही हैं, जो अभी तक खुद को बचाय हुए थे। सेब जोन थे एक प्रकार से, अब वहाँ पर हमें कुछ चीजे नजर आ लिए हैं। देश के सब्तर जिलों में तो पिछले कुछ हपतों में ये वृद्धी 150% से भी ज्यादा है, 150% से ज्यादा। अगर हम इस बढ़ती हुई मामारी को यही नहीं रोकेंगे, तो देश व्यापी आउट ब्रेक के स्थिती बन सकती हैं। हमें कोरोना की उस उभरती हुई सेकंड पिक को तूरंत रोकना ही होगा। और इसके लिए हमें क्वीक और डिसाइसिव कदम उठाने होंगे। को लेकर अब स्थानिय प्रसासन द्वारा भी उतनी गंभीरता नहीं दिखाई जा रही। मेरा आग्रह है कि स्थानिय स्थर पर गवर्नेंस को लेकर जो भी दिक्कत हैं उनकी पड़ताल, उनकी समिक्षा की जानी और उन दिक्कतों को सुल्जाने जाना यह मैं समझता हूं वर्तमान में बहुत आवशक है। यह मंधन का विशह है कि आखिर कुर्स ख्षेत्रों में ही टेस्टिंग कम क्यों हो रही है। क्यों ऐसे ही ख्षेत्रों में टिकाकरण भी कम हो रहा है। मैं समझता हूं कि यह गुड़ गवर्नेंस की परिशा का भी समय है। कोरोना की लड़ाई में हम आज जहां तक पहुंचे हैं उसमें और उससे जो आत्मविश्वास आया है ये आत्मविश्वास हमारा confidence, overconfidence भी नहीं हो जाना चाहिए हमारी ये सफलता लापरवाई में भी नहीं बदलनी चाहिए हमें जनता को panic mode में भी नहीं लाना है एक भाय का सामराज्य फैल जाए ये विश्वतिति नहीं लानी है और कुछ सावधानिया बरत करके, कुछ initiative ले करके हमें जनता को परेशानी से मुक्ति भी दिलानी है अपने प्रयासों में हमें अपने पुराने अनुभवों को शामिल करके रणनेती बनानी होगी हर राज्य के अपने अपने प्रहोग हैं अच्छे प्रहोग हैं अच्छे initiative हैं कई राज्य दूसरे राज्यों से नहीं नहीं प्रहोग सीख भी रहें लेकिन अब एक साल में हमारी government machine को नीचे तक ऐसी स्थित्यों में कैसे काम करना करीप करीप ट्रेनी हो चुकी है अब हमें proactive होना जरूरी है हमें जहां जरूरी हो और यह मैं आगरपुर्व कहता हूं micro containment zone बनाने का विकल भी किसी भी हालत में डिलास नहीं लानी चाहिए इस पर बड़े आगरप से काम करना चाहिए जीलों में काम कर रही pandemic जो response teams को containment और surveillance SOPs इसकी reorientation की आवश्यक्ता हो वो भी किया जाना चाहिए फिर से एक बार 4 गंटे 6 गंटे के लिए बैठ करके चर्था हो हर लेवल पर चर्था हो sensitize भी करेंगे पुरानी चीज़े याद भी करा देंगे और गती भी ला सकते हैं और इसके साथ ही test track और treat इसको लेकर भी हमें उतनी ही गंभीरतास की ज़रूरत है जैसे कि हम पिछले एक साल से करते आ रहे हैं हर संक्रमित व्यक्ति के context को कम से कम समय में track करना और RT-PCR taste rate 70% से उपर रखना बहुत एहम है हम यह भी देख रहे हैं कि कई राज्यों में rapid antigen testing पर ही ज़्यादा बल दिया जा रहा है और उसी भरों से गाड़ी चल रही है जैसे केरल है पुडिशा है 36 गड़ है यूपी है मुझे लगता है कि इस पर बहुत तेजी से बदल की ज़रूत है इन सभी राज्यों में मैं तो कहाता हूँ देश के सभी राज्यों में हमें आर्टी पिसीटी टेस्ट और बढ़ाने पर जोड़ देना होगा एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली है वो ये कि इस बार हमारे टियर टू और टियर थ्री शहर जो शुरू में प्रभावित नहीं हुए थे उनके आसपास के एक शेतर प्रभावित ज्यादा हो रहे हैं देखे इस लड़ाई में हम सफलता पुबग बच पाए हैं उसका एक कारण था कि हम गाउओं को इससे मुक्त रख पाए थे लेकिन टियर टू टियर थ्री सिटी पहुँचा तो इसको गाउओं में जाने से देर नहीं लगेगी और गाउओं को समालना हमारी व्यवस्थाएं बहुत कम पड़ जाएगी और इसलिए हमें छोटे शहरों में टेस्टिंग को बढ़ाना होगा हमें छोटे शहरों में रेफरल सिस्टीम और एम्विलेंस नेटवर्क के उपर विशेज ज्यान देना होगा प्रेजेंटेशन में ये भी बात हमारे सामने रखी गई कि अभी वाइरस का स्प्रेड डिस्प्रेस्ट बैनर में हो रहा है इसकी बहुत बड़ी बज़य ये भी है कि अब पुरा देश ट्रेवल के लिए खुल चुका है विदेशों से आने वाले लोगों के संख्या भी इसलिए आज हर एक केस के ट्रेवल की उसके कॉंटेक्स के ट्रेवल की सूचना सभी राज्यों को आपस में भी साजा करना जरूरी है आपस में जानकारी साजा करने के लिए किसी नए मेकेनिजम की जरूरत लगती है तो उस पर भी विचार होना चाहिए इसकर विदेश से पहेचाने वाले यात्रियों और उनके कॉंटक्स के सर्वेलंस के लिए S.O.P के पालन की जिम्मेदारी भी हमारी बढ़ गई है अभी हमारे सामने कोरोना वायरस के नूटन्स को भी पहेचाने और उनके प्रभावाओं का आकलन भी का भी एक प्रशन है आपके राज्यों में आपको वाइरस के बेरियंड का पता चलता रहे इसके लिए भी जीनोम सेंपल भी टेस्टिंग के लिए भेजा जाना उतना ही एहम है साथियों वैक्सिन अभियान को लेकर कई साथियों ने अपनी बात रखी निश्चित तोर पर इस लड़ाई में वैक्सिन अब एक साल के बाद हमारे हाथ में एक हत्यार आया है यह प्रभावी हत्यार है देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है हम एक दिन में तीस लाख लोगों को वैक्सिन करने के आकड़े को भी एक बार तो पार कर चुके हैं लेकिन इसके साथ ही हमें वैक्सिन डोसिज वेस्ट होने के समस्या को बहुत गंबिरता से लेना चाहिए तेलंग अना और आन्धर परदेश में 10 प्रतिशत से ज़्यादा वैक्सिन वेस्टेज है यूपी में भी वैक्सिन वेस्टेज के लिवरी बैसा ही है वैक्सिन को वेस्टेज हो रही है इसकी भी राज्यों में समीक्षा होनी चाहिए और मैं मानता हूँ हर रोज शाम को इसके monitoring की ववस्ता रहनी चाहिए और हमारी system को proactive लोगों को contact करके एक साथ इतने लोग मोजूद रहे ताकि वैक्सिन दे वैक्सिन वेस्टेज न जाए इसकी ववस्ता होनी चाहिए क्योंकि एक प्रकार से जितना percentage वेस्टेज होता है हम कि स्थानिय तरपर planning और governance की जो भी कम्या है उन्हें तुरंत सुधारा जाना चाहिए वैक्सिन वेस्टेज जितनी रुकेगी और मैं तो चाहूंगा राज्यों ने तो जीरो वेस्टेज के टार्गेट से काम शुरू करना चाहिए हमारी हम वेस्टेज नहीं होने देगे एक कार कोशिस करेंगे तो इंप्रूमेंट जरूर होगा उतने ही ज्यादा हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स और दूसरे एलिजिबल लोगों को वैक्सिन की दोनों लोज पहुंचाने के हमारे प्रयास सफल होगे मुझे विश्वात है कि हमारे इन सामुहित प्रया फिर एक बार दोहराना चाहता हूँ ताकि हम सभी इन विश्वाओं पर ध्यान देते हुई आगे बढ़े एक मंत्र जो हमें लगाता है हम सब को कहना होगा दवाई भी और कड़ाई भी देखिए दवाई मतलब विबारी चली के जनी मान लिजे किसी को जुकाम हुआ है उस ठंडी जगा पे बिना सुरक्षा के उनी कपड़े पहने बिना वो चला जाए बारिज बगे भीगने लिए चला जाए ठीक है तुम्हें दवाई ली है लेकिन तुम्हें बाकी समालना तो पड़ेगा ही पड़ेगा ये धारे हैल्स का नियम है ये कोई इस बीमारी के लिए अगर हमें टाइपड हुआ दवाई हो गए सब हो गए फिर भी डॉक्टर कहते हैं इन इन चीजों को नहीं खाना ये वैसा ही है और इसलिए मैं समय तो इतनी सामान्य बात लोगों को समझानी चाहिए और इसलिए दवाई भी और कड़ाई भी इस विशे में हम बार-बार लोगों को आगरे करें दूसरा जो विशे मैंने कहा आर्टी पीसी आर टेस्ट को स्केल अप करना बहुत आवशक हैं ताकि नए केसिस की पहचान तून्त हो सके थानिय प्रशासन को माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाने के दिसामें हमें आगरह करना चाहिए वह वहीं पर क हम तेजी से करें हम बहुत तेजी से रोक पाएंगे ताकि संक्रमन का दायरा फैलने से रोकने में मदद करेगा वैक्सिन लगाने वाले केंदरों की संख्या बढ़ाने की आवशक्ता है वह प्राइवेट हो सरकारी हो जीतना जैसा आपने मैप देखा होगा वह आपते पार भी बनाया वह शुरू में जो ग्रीन डॉट वाला बताया देखने से पता चलता है बहुत सारे एलाक हैं कि जाहां लाइट ग्रीन लग रहा है मतलब की हमारे वैक्सिनेशन चेंटर उटने नहीं है और यह तो एक्टिव नहीं है देखिए टेक्नोलोजी हमारी बहुत मदद कर रही है हम बहुत आसानी से डे टू डे चीजों को और्गनाइज कर सकते हैं इसका हमें फायदा तो लेना है लेकिन उसमें उसके अधार पर हमें इंप्रूमेंट करना है हमारे जितने सेंटर्स प्रोयक्टिव होंगे मिशन बोर्ड में काम करेंगे वेस्टेज भी काम होगा संख्या भी बढ़ेगी और एक विश्वास तुरंट बढ़ेगा मैं चाहता हूं कि इसको बल दिये जाए साथ ही एक बात हमें ध्यान रखनी होगी क्योंकि वैक्सीन निरंतर प्रोड़क्शन हो रहा है और जितना जल्दी हम इससे बहार निकले हमें निकलना है ह अधरवाई ये एक साल, दो साल, तीन साल तक खिंटा चला जाएगा एक बुद्धा है वैक्सीन के एक्सपारी डेट हमें ध्यान रखना चाहिए कि जो पहले आया है उसका पहले उप्योग हो जो बाद में आया है उसका बाद में उप्योग हो अगर जो बाद में आया एवडेबल बेस्टेट से तो हमें बचना ही चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि ये लॉट हमारे पास जो है, इसके एक्सपारी डेट ये हैं, हम सबसे पहले इसका उप्योग कर देंगे, ये बहुत जरूरी है, और इन सभी बातों के साथ इस संक्रमन के फैलाव को रोकने के ये जो मुल्भूत कदम है, जैसा मैं कहता हूँ, दवाई भी और कड़ाई भी, मास पहनना है, दोगेश की दूरी बनाए रखना है, साफ सफाई का अध्यान रखना है, परस्टनल हाईजिन हो या सोशल हाईजिन, पूरी तरह उसको बल देना पड़ेगा, ऐसे कई कदम ज को बल देने की ज़रौत है, फिर से इस बार आगरे करने की ज़रौत है, उसमें हमें कड़ाई करनी पड़े तो करनी चाहिए, जैसे हमारे कैप्टन साब कह रहे थे, हम कल से बड़ा कड़ाई करने का मूमेंट चला रहे है, अच्छी बात है, मुझे लगता है कि हम सब ले इस विशा में हिम्बत के साथ करना पड़ेगा, मुझे विश्वास है कि इन विश्वों पर लोगों की जागुरूपता बनाये रखने में हमको सफलता मिलेगी, मैं फिर एक बार आपके सुझाओं का दिए धन्यवाद करता और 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 भी जो सुझाओं है आप जुरू लिए आप दो-चार घंटे में ही सारी जान कर गया दे दीजिए ताकि मैं साम को साथ आठ बिजे के आसपास मेरे डिपांट्मेंट के लोगों के साथ रिव्यू करके इसमें से अगर कोई बॉटल लेक है तो उसको दूर करने के लिए कोई आवश्वाद करने होंगे, तो ह मैं भी उस पर ध्यान दूँगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि हम अब तक जो लड़ाई जीचते आए हैं, हम सब का सयोग हैं, एक एक हमारा कोरोना वारियर का सयोग है, उसके करण हुआ है, जनता जनारदन ने भी बहुत कोपरेट किया है, हमें जनता से जूजना नहीं पड़ है, हम जो भी बात लेते गए, जनता ने विश्वास किया है, जनता ने साथ दिया है, और भारत विजय हो रहा है, एक सो तीस करोड़ देश्वास्चों के एक जाबरुपता के कारण, एक सो तीस करोड़ देश्वास्चों के सयोग के कारण, एक सो तीस करोड़ देश्वास हम उस बड़लाव को फिर से एक बार रोख पाएंगे, फिर से हम नीचे की तरफ ले जाएंगे, ऐसा मेरा पक्का भी स्वास है, आप सबने बहुत महनत किये हैं, आपके पास इसके एक एक स्परटाइज टीम बन चुकी है, थोड़ा आप डेली एक बार दवबार पूछना श बहुत बिस्तार से अपनी सारी जानकारिया दी, मैं आपका बहुत बहुत आफार वेक्तर करता हूं, धन्यवाद जी.